नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation Bharat और मैं हूं मनोज चतुर्वेदी। अभी अभी खबर जो दिल्ली से आ रही है, Bihar सरकार ने अभी अभी सुशांत सिंह केस मामले में अपना हलफनामा जो है वो सर्वोच्च न्यायालय में जमा किया है। जी हां, दायर किया है और कहा है, और सूत्रों के जरिए जो हमें जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक अपने जमा किए गए हलफनामा में Bihar सरकार ने स्पष्ट किया है कि Riya चक्रवर्ती का एकमात्र मकसद जो है Sushant Singh Rajput के रुपयों को हड़पना था। इस साजिश में Riya के साथ ही उसका परिवार भी पूरी तरह से शामिल है। हलफनामा में Bihar सरकार ने साफ तौर पर यह कहा है कि षड्यंत्र के तहत ही Riya ने अपने परिवार के साथ मिलकर Sushant Singh Rajput के मानसिक बीमारी की गलत स्क्रिप्ट तैयार की, मानसिक बीमारी की झूठी तस्वीर जो है वो लोगों के सामने पेश किया। साजिश के तहत कांटेक्ट में Riya चक्रवर्ती और उनका परिवार सुशांत के पास आया था। Bihar सरकार ने सुप्रीम Court में जो हलफनामा दायर किया है उसमें उसने ये भी कहा है कि Riya चक्रवर्ती और उसके परिवार पर बेहद गंभीर आरोप लगे हैं। सूत्र बताते हैं कि हलफनामा से पता चला है कि Riya चक्रवर्ती और उसके परिवार ने एक साजिश के तहत Sushant Singh Rajput के साथ अपना कॉन्टैक्ट बनाया, जिसका मकसद सुशांत के करोड़ों रुपयों को हड़पना था और बाद में उनकी मानसिक बीमारी की झूठी तस्वीर पेश करना था। जी हां, हम आपको बता दें कि बिहार पुलिस के जो चार अधिकारी गए थे, जब वहां से वो लौट के आए हैं और Patna एसपी को जब उन्होंने वो पूरा सबूत दिया है, तो उसके बाद Patna एसपी ने एक जानकारी जब Bihar सरकार को पूरे सबूतों के साथ दी है, उसके अनुसार जो हमारे पास खबरें आ रही हैं कि इस जो सुशांत सिंह मामले के, का, की जो घटना है, इसके तार देश के बहुत से कोने से जुड़े हैं, इतनी तक जानकारी मिल रही है। जी हां, आगे इसमें क्या डेवलपमेंट होता है, सुप्रीम Court इस पर क्या निर्णय लेता है, क्योंकि Bihar सरकार ने हलफनामा जो है वो दाखिल कर दिया सुप्रीम Court में कि Riya चक्रवर्ती किस कारण से Sushant Singh Rajput के टच में आई थी अपने पूरे परिवार के साथ, और इसमें सबसे बड़ा कोई भागीदार भी है तो ये Riya चक्रवर्ती का भाई भी है, जो हर यूरोप के टूर में भी सुशांत के साथ था और जिसपे करीब करीब 50 से 60 लाख रुपए खर्च भी हुए थे। दूध का दूध और पानी का पानी सीबीआई अब करने की कोशिश में लग गई है। ईडी भी जो है वो Riya चक्रवर्ती के पीछे पड़ चुका है। Riya चक्रवर्ती को ईडी ने बुलाया था आज पूछताछ के लिए, लेकिन Riya चक्रवर्ती ने ईडी से टाइम मांगा है। अब देखना है कि Riya चक्रवर्ती सीबीआई से चूहा बिल्ली का खेल कब तक खेलती हैं। Nation Bharat की नजर इस पर बनी रहेगी। आप बने रहिए Nation Bharat के साथ। Nation Bharat चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। नमस्कार।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।